Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। ये जो मैं रीडिंग लेके आई हूँ ये है आप लोगों के नेक्स्ट सेवन डेज। सेवन डेज में जब भी आप इस रीडिंग को देखोगे तो नेक्स्ट आने वाले सात दिनों में आपके कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चेंजेस आने वाली हैं आपकी लाइफ में, उनके बारे में जानेंगे। मेरे पास है यहाँ पर तीन पाइल्स, तो आप किसी भी पाइल को चूज कर सकते हो। सबसे पहले है emotions are running high, super moon, तो ये है pile number one. Next one है pile two, you and your loved ones are safe, new moon in Cancer. और थर्ड वन है यहाँ पर expect powerful change, new moon eclipse. समय ले लीजिए, पॉज कर लीजिए वीडियो को, एक से ज़्यादा भी पाइल को चूज कर सकते हो आप। तो मैं आप लोगों को मिलती हूँ गिवन टाइम स्टैम्प पर। पाइल वन, अगर आपने, हाय पाइल वन, तो अगर आपने इस कार्ड को चूज किया है जो है emotions are running high, super moon, तो अगले सात दिन में किसी ना किसी रीजन से आपके इमोशंस बहुत उमड़ने वाले हैं। ये इमोशंस टावर मूवमेंट पे आने पर होगा कि आप you know ये इमोशन सप्रेस्ड इमोशंस हैं कि आपने दबाए हुए हैं, कहीं ना कहीं अंदर आपके दबे हुए हैं ये इमोशंस, और um, आपने फेस नहीं किया इन इमोशंस का, किसी न किसी सिचुएशन की वजह से आपके अंदर दब चुके हैं ये इमोशंस, तो वो सरफेस पे आ सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप वोल्केनो की तरह जैसे you know <laughs> फट रहे हैं फायरवर्क्स की तरह। तो इस तरह से वो इमोशंस, जैसे हम लोग कुछ कहना चाहते हैं कुछ नहीं बोल पाए, समटाइम डिवाइन के साथ भी हम लोग कुछ बातें करना चाहते होते हैं कि हाँ ये मेरे साथ क्यों हुआ, या आप डिज़र्व नहीं करते हो, इस तरह की बातें आपकी दबी हुई सरफेस पे आ सकती हैं। सरफेस पे इसलिए आ रही हैं क्योंकि ये सुपर मून है, इसकी एनर्जी काफ़ी हाई है यहाँ पर। और आ, मैं ये नहीं कह रही कि यहाँ पर सुपर मून चल रहा है, यानी कि आ, ये सुपर मून की एनर्जी है जो उनको सरफेस पे लाकर आपके लिए रिलीज करना चाहती है, आपके लिए हील करना चाहती है। और वो तभी होगा कि या तो अगर आप जिसकी वेट कर रहे थे वो एकदम से सडन ऐसी चेंज आपकी सिचुएशन में, रिलेशनशिप में, आपकी पर्सनल ग्रोथ में, आपके वर्क प्लेस पर इस तरह से सडन चेंज आ जाए जिसका शायद आपको बहुत देर से इंतज़ार था और वो एकदम से आपके सामने आ गई, तो आपके इमोशंस इतने ज़्यादा you know high हो गए, सरफेस पे आ गए, जैसे ओवरवेलमिंग हो गए, आप संभाल नहीं पाए। ये इसलिए क्योंकि बहुत देर से लंबे समय से किसी चीज़ का इंतज़ार होता है तो वो एकदम से चीज़ आपके हाथ में मिल जाती है तो हम लोग फूट फूट कर you know चाहे वो खुशी के हमारे आँसू हों तो वो रोने रोने लग जाते हैं क्योंकि वो इमोशंस जो हमारे उस चीज़ को लेकर, उस विश को लेकर, उस मैनिफेस्टेशन को लेकर जो दबे हुए थे वो सरफेस पे आ जाते हैं कि आपने कब से इंतज़ार था, कब से सोच रहे थे, कब से वेट कर रहे थे और वो फाइनली हो गया है। तो इस तरह की सिचुएशन मुझे लग रही है कि वो सडन चेंज आपके कोई आने वाला है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं जो आपकी आने वाली हैं अगले सात दिनों में। यहाँ पर हर्मिट ये दिखाता है कि चाहे आपके चारों तरफ अंधेरा था, फिर भी आपके लिए चीज़ें you know चल नहीं पा रही थी या प्रोग्रेस नहीं देख पा रहे थे आप किसी भी जगह पर, या स्पिरिचुअली आपकी हो सकती है या आपके काम के लिए हो सकती है, तो आप बड़ी फिर भी शांति से आपकी, आपने धैर्य नहीं खोया यहाँ पर। आप शांत रहे, पीस में रहे, वेट कर रहे थे प्यार से, आराम से, पेशेंस के साथ, फेथ के साथ कि आपका आ, कि आपका समय आएगा। तो समय चाहे लग रहा था यूनिवर्स को चीज़ों को सेटल डाउन करने के लिए आपके लिए, लेकिन आपने कितनी भी डार्कनेस में थे लेकिन आपने धैर्य नहीं खोआ, आप आराम से उस समय का इंतज़ार करते रहे, पीस रखी, आप पॉजिटिव रहे, क्योंकि आप अंदर ही अंदर you know काम कर रहे थे। तो यहाँ पे वाइट जो यहाँ पे डियर दिखाया हुआ है वो मुझे लगता है कि पीस, पीस क्रिएट करना अंदर और बाहर, you know इतने ज़्यादा वो नहीं होना, डेस्परेट वाली आपने वो सिचुएशन नहीं क्रिएट की, आपने धैर्य बना के रखा, पेशेंस बना के रखी कि हाँ हो जाएगा, जो भी आ, हो रहा है सब कुछ एक ना एक दिन ठीक हो जाएगा। तो इस तरह की पेशेंस मुझे नज़र आ रही है, जिस वजह से आप देख सकते हो नेक्स्ट कार्ड कौन सा है, सिक्स ऑफ वांड्स, जिस वजह से आपको ये विक्ट्री आप जो डिजर्व करते थे वो आपको आने वाले समय में मिल सकती है। सिक्स ऑफ वांड्स एक तरह की सक्सेस और विक्ट्री मुझे नजर आ रही है, प्रोग्रेस नजर आ रही है वर्क प्लेस पर, किसी भी आ, किसी रिश्ते में हो सकती है कि आपने किसी रिश्ते का, किसी पर्सन का इंतजार किया, आ, किसी सिचुएशन में से आपको जो you know किसी सिचुएशन ने आपको दर्द दिया, बहुत ज़्यादा दिल दुखाया आपका, लेकिन आप फिर भी शांति से वो समय निकालते रहे और अब आपको सिक्स ऑफ वॉन्ड की यहाँ पर विक्ट्री मिल रही है। आपको कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहे हो, आप तेजी से आगे बढ़ रहे हो। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स पे सीधा ही पहुँच जाना, यानी कि एकदम से इस सडन चेंज की वजह से आपको सिक्स ऑफ वॉन्ड की एनर्जी में एनर्जी जाने को मिल रही है। और इस ये सारी वजह जो है द हर्मिट की वजह से कि आपने जो शांति और पेशेंस और फेथ जो अपने आप में बनाए रखा और आप अपने ही ऊपर you know काम करते रहे और कहीं ना कहीं इनर पीस के साथ, इनर स्ट्रेंथ के साथ आप जुड़े रहे हो। तो इस वजह से ये आपकी सिक्स ऑफ वांड्स आपकी लाइफ में आने वाला है, जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट चेंज। वो सबके लिए अलग अलग हो सकती है, वर्क प्लेस पे है, किसी में भी है, लेकिन ये मुझे लग रहा है कि एकदम से सडन अनएक्सपेक्टेड चेंज हो जाएगी। और साथ में आप उस समय होगी जब आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे और एकदम से आपकी इमोशंस जो है ओवरवेलमिंग हो जाओगे आप और एकदम से इमोशंस जो है आपकी सरफेस पे आ जाएँगी। तो ये अगले सात दिनों में आपके होने वाला है। यहाँ पर आप लोगों के लिए पाइल वन निकला है कि sincere and direct communication that comes from your heart will solve many problems and open emotional blockages. तो या तो आप you know communication कर रहे हो uh, अपनों के साथ, जिसके साथ बोला मैंने, किसी सिचुएशन, किसी पर्सन के साथ, रिलेशनशिप में भी हो सकता है ये सडन चेंज आ जाए, आपके साथ गलत होता रहा या ये डार्क एनर्जी थी लेकिन आपने चुप्पी साधे रखी यहाँ पर, आपके एकदम से इमोशनल ब्लॉकेजेस ओपन हो जाएँगे इस टावर मूवमेंट की वजह से। आप बोल पाओगे जो एक्सप्रेस करना चाहते हो, जो आपने दिल में रखा हुआ था, जिस वजह से ये, ये काफ़ी ज़्यादा इमोशंस आपके you know suppressed हुए हुए थे, सप्रेस्ड हुए हुए थे, उस वजह से एकदम से you know volcano की तरह <laughs> इमोशंस आपके बाहर आने वाले हो। जो आप बोलना चाहते हो वो बोल पाओगे, कम्युनिकेट करना चाहते हो, जो भी बात अपनी रखना चाहते हो वो रख पाओगे। और साथ में यहाँ पर आ, मुझे लगता है कि आ, किसी तरह से आप ये यूनिवर्स के साथ जुड़ रहे हो अपने हार्ट चक्रा, उसमें भी आपको काफ़ी सारे मैसेजेस और वो आइडियाज़ मिलने वाले हैं कि किस तरह से आप आगे बढ़ सकते हो और किस तरह से सिक्स ऑफ वॉन्ड की एनर्जी में जा सकते हो। तो ये भी मुझे लग रहा है। आप लोगों के लिए एक और मैसेज देख लेते हैं पाइल वन। तो यहाँ पर है old accumulated anger blocks the connection with the divine. तो अगर आप यहाँ राइट नाउ किसी तरह के एंगर को आपने होल्ड किया है, जो यहाँ पे भी नजर आ रहा था इस टावर कार्ड में, तो रेड कलर जो है एंगर और एग्रेशन का, अगर आपने उसको रखा हुआ है एंगर को अपने दिल में, तो वो कहीं ना कहीं आपके और डिवाइन के कनेक्शन के बीच में आ रहा है। तो इसको एंगर को थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए और थोड़ा सा हर्मिट मोड पे जाइए। अगर आप अभी राइट नाउ नहीं हो तो आराम से आपको सिक्स ऑफ वॉन्ड की एनर्जी आपको देखने को मिलेगी। तो ये थी आप लोगों के लिए reading pile one. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि आपको रीडिंग कैसी लगी है। पर्सनल रीडिंग के लिए जो अभी के लिए डिस्काउंट पर चल रही है नेक्स्ट मंथ तक, तो आप उसके लिए मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर टैरो सीखने के लिए भी। मेरा हमेशा ही ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर हमेशा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now. Hi pile two. तो अगर आपने इस कार्ड को चूज किया है जो है you and your loved ones are safe, new moon Cancer, तो देख लेते हैं अगले सात दिनों में कौन से इंपॉर्टेंट चेंजेस आपकी लाइफ में होने वाली हैं तो उनके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर है अगर आप अपने प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए किसी तरह की सेफ नहीं फील कर रहे हो, इनसिक्योर फील कर रहे हो या स्टेबल फील नहीं कर रहे हो, तो यहाँ पर आप और आपकी फैमिली या लव्ड वंस आपके सेफ हैं, प्रोटेक्टेड हैं, तो इस बात की चिंता मत कीजिए। तो ये राइट नाउ की आपकी एनर्जी हो सकती है कि आप अपने बारे में, अपनी सेफ्टी, बच्चों के बारे में या फैमिली के बारे में, जिसके बारे में भी आप सोच रहे हो, तो यहाँ पर डिवाइन की तरफ से आपको डेफिनेटली प्रोटेक्टेड हो आप, तो चिंता की कोई बात नहीं है। आपके लव्ड वन जिसको हीलिंग की ज़रूरत है, ये कुछ लोगों के लिए मैसेज रेजोनेट होगा कि जिन लोगों को भी you know आप बच्चों के बारे में सोच रहे हैं, जिनके भी बारे में सोच रहे हैं, उनको हीलिंग की ज़रूरत है। उनमें बहुत अच्छे से हीलिंग हो रही है और बहुत बड़ी ड्रास्टिकल चेंजेस आ रही हैं उनमें आगे बढ़ने के लिए। You know काफ़ी कुछ वो डीप हीलिंग कर पा रहे हैं राइट नाउ, वो भी उनकी लाइफ में हो रहा है। तो ये भी मैसेज था आप लोगों के लिए। तो अगर आप किसी के बारे में कंसर्न हो, किसी की हेल्थ के बारे में, किसी के बारे में सोच रहे हो, किसी की हीलिंग के बारे में सोच रहे हो, यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स आपने बहुत सारी चीज़ें ट्राई की, बहुत सारे मेथड्स, बहुत सारी आइडियाज़ को ट्राई किया, लेकिन कुछ भी वर्क नहीं हुआ, तो कहीं ना कहीं आप हताश नज़र आ रहे हो मुझे। लाइफ के एक एरिया हो सकता है कि हाँ आपने किसी रिलेशनशिप में बहुत ट्राई किया, डिफरेंट चीज़ें अप्लाई की, डिफरेंट मेथड्स ऑफ शायद हीलिंग ट्राई किया, सब कुछ ट्राई किया, लेकिन वो वर्क नहीं हुआ, तो कहीं ना कहीं आप होप खो रहे थे, आप होप you know कि हाँ कुछ भी वर्क नहीं हो सकता किसी पर्सन के लिए या अपनी लाइफ के किसी पर्सनल ग्रोथ या स्पिरिचुअलिटी या फिर करियर में कि बहुत तरीके आपने अपनाए लेकिन वो काम नहीं किए, तो राइट नाउ आप फाइव ऑफ कप की एनर्जी में हो सकते हो कि कहीं ना कहीं अब आपका दिल नहीं कर रहा आगे बढ़ने को, कुछ चेंज लेके आने को या कुछ नया स्टार्ट करने को। लेकिन सून जो है इसलिए इंपॉर्टेंट चेंज है क्योंकि सून आप देखोगे आप इस एनर्जी से बाहर निकलने वाले हो, फाइव ऑफ कप की एनर्जी से, और ये इसमें चेंज आने वाली है क्योंकि कहीं ना कहीं आप बड़ी यूनिवर्स आपकी हेल्प करेगा। Three of coins you know universe की हेल्प मिलना, um, तो यूनिवर्स आपको हेल्प करेगा हील करने के लिए इस एस्पेक्ट को, और कुछ ना कुछ इंकरेज करेगा आपको कुछ ना कुछ नया ट्राई करने के लिए। सपोज आप करियर प्लेस पर हो तो आप कुछ काफ़ी चीज़ें ट्राई कर चुके हो, लेकिन अब जो आपको आइडिया भेजा जाएगा वो आपके लिए वर्क करेगा। और ये डार्क एनर्जी इसलिए भी हो सकती है कि यहाँ पे कई लोग जो हैं आपके काम से, आपकी प्रोग्रेस से जेलस हैं, जो मुझे नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं वो आपको ये ईवल आई भेज रहे थे, ये जेलस वाली और ब्लॉकेजेस का काम कर रहे थे आपकी और आपकी अबंडेंस, आपकी सक्सेस के बीच में। तो आप देख रहे हो कितनी आसानी से आप वो धागे कोड्स को कट करके आगे निकल रहे हो, आप फिर से पॉजिटिव हो रहे हो। और अगर आप ऐसा फील भी कर रहे थे ना, ये मुझे लगता है कि आपकी एनर्जी नहीं है, आप हमेशा पॉजिटिव रहते हो और हमेशा you know faith रखते हो यूनिवर्स के ऊपर, लेकिन लोगों की एनर्जी ने आपको इस उसमें पहुंचाया हुआ था कि आपको लग रहा था कि कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है, सब कुछ इल्यूजन है, आप बहुत कुछ ट्राई कर चुके हो, लेकिन यहाँ पर आप बड़ी आसानी से अपने आप को हील कर रहे हो, पॉजिटिव हंसते हुए आगे बढ़ रहे हो, उस नए आइडियाज़ को आप अपनाने वाले हो। जो भी ये नए आइडियाज़ या नया कुछ काम या एडअप करना अपने वर्क प्लेस पे, वो आप कर पा रहे हो। यहाँ पे कुछ हो सकता है कि आप कुछ हीलिंग कोर्सेज इंट्रोड्यूस करने वाले हो, कुछ हीलिंग के लिए एक्स्ट्रा करने वाले हो। <coughs> एक्सक्यूज मी, तो आप हीलर हो सकते हो, तो आप हीलिंग ऑलरेडी करते हो, तो आपको लगता है कि कुछ और एडअप होना चाहिए उसमें। अगर आप टैरो रीडर हो, आप सोचोगे कि एक एग्जाम्पल है, आप सोचोगे कि हाँ रेकी हीलिंग ऐड कर लेते हैं, तो इस तरह की कुछ आप आइडियाज़ को एडअप करने वाले हो, जिससे आपको और भी ज़्यादा शांति और खुशी मिलेगी और हीलिंग भी होगी, और आप बड़ी अच्छे से उस नेगेटिव वाले इमोशंस में से आप अपने आप को निकाल पाओगे। हो, होपफुल यहाँ पे दिख रहा है मुझे, बहुत हैप्पीनेस दिख रही है और चेंजेस नज़र आ रही हैं जो आपको आगे बढ़ाने में आपकी हेल्प कर रही है। और ये स्पिरिचुअल टीम आपकी हेल्प करने वाला है, क्योंकि आप you know इस उसमें फंसे हुए थे, तो स्पिरिचुअल टीम आपको ये पुश करने वाली है, आपको हेल्प करने वाली है इस एरिया में से। और यहाँ पर थ्री का थ्री अगेन है, यहाँ पर थ्री थ्री आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंस हो सकता है कि आपको बहुत सारे साइन मिल रहे हैं, या फाइव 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 हो सकते हैं। यहाँ पे थ्री ऑफ वांड्स आसानी से आप अब जो राइट now मैं बोल रही हूँ, इन अगले सात दिनों में अगर जिस भी नए आइडिया पे, जिस भी नए आ, तरीके पर आप काम करने वाले हो या कुछ नया सीखने या एडअप करने वाले हो ना, वो आपका बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होने वाला है। ये यहाँ पे क्लियरली नज़र आ रहा है थ्री ऑफ वांड्स से कि वो लड़की प्रोग्रेस कर रही है, ऊपर को चढ़ रही है, नीचे को नहीं, और you know एक जगह रुकी नहीं हुई है, वो ऊपर चढ़ रही है। तो डेफिनेटली आप जो जिस चीज़ के लिए एक्शन लेने वाले हो ना, जो भी ये आइडिया है यहाँ पर, उसमें आपको सफलता ज़रूर मिलने वाली है, आपकी प्रोग्रेस ज़रूर होने वाली है। तो अगर आप कहीं पे थमे हुए थे या कहीं रुका हुआ महसूस कर रहे थे और यहाँ पर होप नहीं थी आपको, तो आप देख सकते हो कि थ्री ऑफ कॉइन्स में आपने अपने आप को हील किया, अपने आप को पुश किया, इनकरेज किया, उस नए आइडिया को अपनाने वाले हो और आपकी प्रोग्रेस होने वाली है।
ये हमेशा ये अगेन Divine Divine पे फेथ रखा रखा हुआ है आपने और Divine के फेथ के साथ ही आप आगे बढ़ रहे हो और ये प्रोग्रेस आपको ज़रूर दिखने वाली है। इसी तरह, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट चेंजेस है कि हो सकता है काफ़ी देर से आप इस इस जगह पे थे फाइव वीक से फाइव मंथ से, लेकिन आप यहाँ पर थ्री ऑफ़ वॉन्ड्स में पहुँचने वाले हो सून। तो आप लोगों के लिए देख लेते हैं हिडन ट्रूथ क्या है पाइल टू। तो टू यहाँ पर निकल आए हैं hidden truth. From this day on, all the excuses that served you escape from happy fulfillment are cancelled. तो सारे एक्सक्यूज जो आपको हैप्पी नहीं कर रहे थे वो सारे कैंसिल किए जा रहे हैं। ऑब्वियसली आप अनहैप्पी सिचुएशन से हैप्पी फुलफिलमेंट वाली सिचुएशन में पहुँच रहे हो। ये बहुत अच्छा मैसेज इसके साथ जा रहा है। Your criticism hurts your soul. तो अपने आप को क्रिटिसाइज ना कीजिए। शायद आप अपने आप को सेल्फ वर्थ अपनी आप की कम समझ रहे हैं। आपको लगता है कि आप वर्दी नहीं हो इस इस प्रोग्रेस के, आप वर्दी नहीं हो अबंडेंस को पाने के लिए, आप वर्दी नहीं हो कुछ नया करने के, आगे बढ़ने के, you know receive करने के लिए। तो यहाँ पे आपको वो बंद करना होगा क्योंकि वो आपकी सोल को कहीं ना कहीं हर्ट करता है। तो ये आपके लोगों के लिए मैसेज है। पॉजिटिव रहिए, जहाँ जैसे यहाँ पर दिखाया गया है आ, कितनी खुश है वो फेमिनाइन एनर्जी, बड़े आसानी से वो आगे बढ़ रही है अपने नई आइडिया के साथ, फेथ के साथ। तो इस एनर्जी में रहिए, आपको जरूर सफलता मिलने वाली है थ्री ऑफ वॉन्ड्स से। तो ये थी आप लोगों के इंपॉर्टेंट चेंजेस आप लोगों की लाइफ में आने वाले हैं pile two. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। और साथ में पर्सनल टैरो रीडिंग जो राइट now discount पे चल रही है, जो मैं सिर्फ दो ही बार डिस्काउंट पूरे साल में लगाती हूँ, तो वो वन मंथ के लिए डिस्काउंट पर चल रही हैं। तो आप अगर पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं या टैरो सीखना चाहते हैं, टैरो सीखना चाहते हैं मेरे से, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस दोनों ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now. Hi pile three, तो अगर आपने इस कार्ड को चूज किया है तो देख लेते हैं आपकी कौन सी इंपॉर्टेंट चेंजेस अगले 7 दिनों में आपकी लाइफ में आने वाले हैं, तो वो देख लेते हैं। यहाँ पे expect powerful change, new moon eclipse. तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आपकी स्पिरिचुअली, पर्सनली आपकी लाइफ में बहुत सारी बिग चेंजेस आने वाली हैं अगले 7 दिनों में। तो जैसे और आप बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में अपने आप को फील करने वाले हो, क्योंकि ये स्पिरिचुअली चेंजेस मुझे ज़्यादा लग रही हैं। बाकी लाइफ के किसी भी एरिया में हो सकती हैं। ये आपका स्पिरिचुअल नॉलेज, क्लैरिटी, बहुत सारी चीज़ें में आपको क्लैरिटी भी मिलेगी, वो भी मुझे लग रहा है। और यहाँ पर चलते हैं, द नेक्स्ट कार्ड है यहाँ पर द हैंग मैन का, जो ये दिखाता है कि कई लोग स्पिरिचुअल अवेकनिंग से गुजर रहे हैं और कई लोग जो है फाइनल स्टेज अवेकनिंग से गुजर रहे हैं, जहाँ पे आपका क्राउन चक्रा ओपन होने वाला है। इस क्राउन चक्रा की ही वजह से आप काफ़ी हाई वाइब्रेशन रिसीव कर पा रहे हैं यूनिवर्सल एनर्जी आप में फ्लो कर रही है, उससे आप हाई वाइब्रेशन में रहने वाले हो और साथ में बहुत सारी क्लैरिटी आपको मिलने वाली है। आप देखोगे आपके इवन कहीं पर भी कुछ ना कुछ आपको गाइडेंस मिलेगी, आपको कुछ ना कुछ स्पिरिचुअली नॉलेज आप रिसीव कर सकते हो किसी न किसी रूप में। ये वीडियोस वॉच कर रहे हो या बुक्स इस तरह की बुक्स आपके सामने आएँगी या इस तरह की वीडियोस आपके सामने आ जाएँगी जो आपकी नॉलेज को यूनिवर्स वाली नॉलेज को यूनिवर्स के जो रिलेटेड नॉलेज है यूनिवर्स किस तरह से काम करता है, किस तरह से अवेकनिंग में क्या होता है और किस तरह से क्लैरिटी आप रिसीव करते हो, वो सब कुछ जो है आपकी चेंजेस होने वाली हैं इस आने वाले सात दिनों में। बहुत चीज़ें आप समझ पा रहे हो और यहाँ पर मुझे लगता है कि आप कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में भी चेंजेस लेके आ रहे हो, डिफरेंट तरह की आप मेडिटेशंस कर रहे हो। ये एग्जाम्पल है, बाकी सबके लिए you know कुछ अलग से रूटीन से हटकर आपने करना शुरू कर दिया है, उस वजह से भी आपकी ये चेंजेस आ रही हैं। द मून कार्ड से मुझे लगता है कि अपनी पास्ट लाइफ के बारे में आपको सपनों में दिखाया जा सकता है कि आप पास्ट लाइफ में क्या थे, कर्मास क्या होते हैं, कौन से कर्मा में से आपको ये झेलना है या झेल रहे हो, किस कर्मा से आप ओवरकम कर सकते हो या किस तरह से आप आपको करना चाहिए ओवरकम। तो इस तरह की काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन ड्रीम्स के थ्रू आपको आ सकती हैं। यूनिवर्स के राज और आपकी खुद की लाइफ को लेकर काफ़ी सारे राज खुल सकते हैं, यहाँ पे सीक्रेट आपके सामने आ सकते हैं। जैसे पास्ट लाइफ रिग्रेशन करते हैं लोग, तो कौन से कर्मा अभी भी आप होल्ड कर पा रहे हो, उनके उनको समझ पाओगे आप, जिससे आपको हेल्प मिलेगी कि उन कर्मास के ऊपर किस तरह से काम किया जाए। तो उसके लिए यहाँ पे क्लैरिटी और विजडम भी अवेलेबल है आप लोगों के लिए इस अवेकनिंग के थ्रू। तो समझना और ये दोनों ही काम इकट्ठे चल रहे हैं यहाँ पर, काफ़ी कुछ आप अपने बारे में समझ पा रहे हो और किस तरह से जो राइट नाउ की सिचुएशन से आप बाहर निकल सकते हो, किसी तरह के कार्मिक साइकिल से, या किस तरह की अपनी लाइफ को और ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हो, पॉजिटिव बना सकते हो, रिलीज कर सकते हो, आगे बढ़ सकते हो, हाई वाइब्रेशन से कनेक्ट हो सकते हो। सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे हैंग्ड मैन के थ्रू भी आपको you know अवेकनिंग के थ्रू यहाँ पर मिल रही है। तो काफ़ी सारी मून के साथ यहाँ पे फुल मून दिख रहा है जो आपको काफ़ी सारी आ, आपकी इमोशन से रिलेटेड भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन आपको पहुंचाई जा सकती है। अपने इमोशंस को समझना, उनके साथ डील करना, you know confront करना, ना कि उनसे भागना, कन्फ्रंट करना क्या सही है क्या गलत है, आ, कौन से इमोशंस को रिलीज करना है आपको, किस तरह से इंडिपेंडेंट बनना है इमोशनली, वो भी आपको काफ़ी कुछ सिखाया जा रहा है। यहाँ पर पेज ऑफ वॉन्ड से पेज ऑफ वॉन्ड से आप अपने आप को फ्री कर रहे हो। जिस तरह से होता है कि ना नॉलेज जितनी आप ये बोला जाता है कि जितनी आपकी नॉलेज बढ़ती है, जितनी आपकी विजडम बढ़ती है, उतनी ही आप अपनी अपनी ज़िंदगी का अंधेरा दूर कर पाते हो। You know कहीं ना कहीं वो नॉलेज जो विजडम आपकी जो यहाँ पर चेंजेस वो हेल्प मिल रही है आपको, आपकी तरफ आ रही है ये गाइडेंस और विजडम उस वजह से आप बहुत सारी चीज़ों को समझ पा रहे हो फिनिश कर पा रहे हो, काफ़ी सारे साइकिल्स को रिलीज़ कर पा रहे हो, अपनी डार्क एनर्जी को रिलीज़ कर पा रहे हो और बहुत अच्छे से समझ पा रहे हो। तो यहाँ पर आपको वो फ्रीडम मिल रही है पेज ऑफ वॉन्ड से, या कुछ आप इस तरह से एक्शन ले सकते हो कि हाँ मुझे फ्री किस तरह से करना है आपको, अपने आप को किस तरह से इस सिचुएशन में से निकलना है, इन इमोशंस में से किस तरह से रिलीज़ करना है, क्योंकि अब आपके पास विजडम है, किस तरह से डील करना है वो आपके पास विजडम है। ये भी हो सकता है कुछ आप नया कोर्स या कुछ नया स्टार्ट कर सकते हो, उससे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है इन सिचुएशन को रिलीज करने की, अपने इमोशंस के साथ और अच्छे से डील करने के लिए। तो यहाँ पर है बहुत ज़्यादा जैसे किसी की सोल ना वो फ्री हो रही है <laughs> नयापन है यहाँ पे, रिन्यू कर पा रहे हो क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ समझ पा रहे हो और उस वजह से आप ये एक्शन ले पा रहे हो, नए नए तरीके, नए नए वेज, नए मेथड्स जो आपने यहाँ पर आ, सीखा है, वो आपको जो समझा है आपने आ, उसके लिए आप आगे बढ़ने के लिए एक्शन ले पा रहे हो कि किस तरह से इस एनर्जी के साथ डील किया जा सकता है, किस तरह से अपने आप को रिन्यू किया जा सकता है, किस तरह से अपना नयापन ले लाया जा सकता है और अपने आप को आप लाइट कर रहे हो। डीक्लटरिंग, क्लीनिंग, इस तरह की आ, उसमें से ये सब चीज़ें करने से भी आप कहीं ना कहीं अपने आप को you know freedom दे रहे हो ये। तो ये है इंपॉर्टेंट चेंजेस Pile 3। अब देख लेते हैं आप लोगों के लिए क्या है। यहाँ से दो मैसेजेस हिडन ट्रुथ से, तो ये तो बिल्कुल ही एकदम से मेरे <laughs> enlightenment may arrive by surprise. तो डेफिनेटली जो मुझे अवेकनिंग यहाँ पे लग रही थी वो एनलाइटनमेंट है, कईयों की क्राउन चक्रा ओपन हो रहा है। तो, तो यहाँ पर are you addicted to suffering, मैं एक और निकालूँगी वैसे, लेकिन ये, ये दिखाता है कि अगर आप बार-बार पास्ट में चले जाते हो किसी रीजन से, तो ये आपके लोगों के लिए मैसेज हो सकता है कि आप क्या अपने आप को क्यों इतना सफ़र कर रहे हो, आगे बढ़िए, काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस आप लोगों के लिए हैं। और कई बार ये भी होता है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है जब इनलाइटनमेंट या इस तरह की अवेकनिंग में से गुजरना होता है ना, तो बहुत सारा प्रेशर में से आपको गुजरना तभी आपके थर्ड आई चक्रा और क्राउन चक्रा ओपन होता है, तो कहीं ना कहीं वो आप कहीं फील कर पा रहे हो। तो यहाँ पर एक और मैसेज देख लेते हैं जो निकल आया है।
You are still not ready for the <laughs> big change. तो यहाँ पर बिग चेंजेस आ रही हैं, लेकिन हो सकता है कि आप फील कर रहे हो कि अभी आप रेडी नहीं हो बिग चेंजेस के लिए, लेकिन जो यूनिवर्स की जो टाइमिंग है वो आपका इंतज़ार नहीं करेगी। तो इसलिए अपने आप को कहीं ना कहीं आप शायद सफरिंग से निकाल नहीं पा रहे हो, इस वजह से आप बिग चेंज के लिए रेडी नहीं हो। लेकिन ये मुझे बिग चेंज अगले सेवन डेज में तो नहीं, अगर ये सारी बिग चेंजेस पॉसिबल हुई, लेकिन आपकी इनिशिएट यानी कि स्टार्ट होना वो डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि आ, वो चेंजेस आती हुई नज़र आ रही हैं आपकी तरफ, या आप इनिशिएट कर सकते हो, you know हैंगमैन की पोजीशन में कुछ नया करना स्टार्ट कर सकते हो, जिससे आप कहीं ना कहीं उसको जो आने वाली ग्रोथ है या आने वाली ये बिग चेंजेस है उनकी कहीं ना कहीं बिगनिंग कर सकते हो। जो पेज ऑफ वॉन्ड्स भी यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आप कुछ बुक्स रीड करने या किसी तरह की इन्फॉर्मेशन ग्रैब करनी शुरू कर दे, जो एक तरह की शुरुआत आप कर सकते हो। तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching pile three. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। और पर्सनल रीडिंग के लिए जो राइट नाउ डिस्काउंट पे चल रही है नेक्स्ट वन मंथ के लिए, पर्सनल रीडिंग के लिए और साथ में टैरो सीखने के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मुझे व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस हमेशा इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.